हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 6.2 का क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं क्या है। Which of the following functions are decreasing on 0 to pi by 2। हमें क्या करना है, यहाँ पे चेक करना है कि इनमें से कौन सा फंक्शन जो है 0 से पाई बाई 2 पे डिक्रीजिंग फंक्शन है। ठीक है, तो देखो ध्यान से हमें क्या करना पड़ेगा, बारी बारी से फंक्शन लेना पड़ेगा। फर्स्ट पार्ट में हमें एफ एक्स क्या दे रखा है, F x equal to cos x दे रखा है। करना क्या है, बस simply derivative F dash x निकालेंगे तो कोस एक्स का क्या हो जाएगा हमारा, माइनस का साइन एक्स। अब इसके अंदर हमें देखना है जीरो से पाई बाई टू पे क्या है कि ये हमारा डिक्रीजिंग है या इंक्रीजिंग है। जीरो से पाई बाई टू आप कोई भी वैल्यू पुट कर लो, मान लो आपने पाई बाई थ्री पुट कर लिया, पाई बाई थ्री पुट करेंगे तो यहां पे क्या आ जाएगा, at pi by three. Example लिया है हमने, कोई भी वैल्यू ले सकते हैं, पाई बाई फोर भी ले सकते हो, पाई बाई सिक्स भी ले सकते हो, कोई भी वैल्यू। तो यहां पे एफ डैश एक्स क्या आ जाएगा मेरा, यहां पे देखो minus sine of pi by three. Pi by three की वैल्यू पता है आपको, ट्राइगोनोमेट्रिक टेबल में मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है, सारी वैल्यू मैं नहीं बताऊंगा, आपको पता होनी चाहिए। तो यहां पे नेगेटिव वैल्यू आएगी, तो क्या होगा, एफ डैश एक्स क्या होगा, लेस देन जीरो होगा। तो यहां पे क्या हो गया, डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग फंक्शन आ गया मेरा फर्स्ट वाला। बी पे चलते हैं, क्या दे रखा है, F x equal to cos two x. अब इसके अंदर आ जाओ भाई, क्या करेंगे यहां पे F dash x equal to cos two x का क्या हो जाएगा, माइनस का साइन टू एक्स, और टू एक्स का क्या हो जाएगा, इंटू टू। अब यहां पे कोई भी और वैल्यू ले लो, एट एक्स इक्वल टू मान लो पाई बाई सिक्स पे चेक कर रहे हैं, तो यहां पे एफ डैश एक्स क्या हो जाएगा मेरा, माइनस का साइन टू इंटू एक्स की जगह pi by six into two, two से कट किया तो यह क्या आ गया हमारा, यहां पे ये नेगेटिव वैल्यू आएगी, टू से मल्टीप्लाई हो जाओ तब भी नेगेटिव आएगी, तो नेगेटिव आ गई तो ये भी क्या आ गया हमारा, डिक्रीजिंग फंक्शन आ गया, ये भी लेस देन जीरो आ रहा है ना, तो डिक्रीजिंग हो गया। सी को देखते हैं, सी के अंदर क्या है, F x equal to cos three x. यहां पे क्या हो जाएगा, F dash x equal to, यहां पे कोस थ्री एक्स पे क्या होगा हमारा, माइनस का साइन थ्री एक्स और थ्री एक्स का क्या हो जाएगा थ्री। अब यहां पे एक्स की वैल्यू पुट करो, मान लो हम यहां पे पुट करते हैं at x equal to pi by three पे, तो देखते हैं क्या आता है, F dash x equal to minus का sine three into pi by three और इंटू में थ्री, थ्री से थ्री कट गया। साइन पाई की वैल्यू क्या होती है, साइन पाई की वैल्यू जीरो, जीरो से मल्टीप्लाई होगी तो सारा जीरो आ जाएगा, मतलब एफ डैश एक्स क्या आ गया मेरा जीरो, और जो क्या है ग्रेटर देन जीरो है, मतलब पॉजिटिव वैल्यू है ना, पॉजिटिव है, तो ये क्या हो गया हमारा इंक्रीजिंग फंक्शन हो गया, तो ये डिक्रीजिंग नहीं होगा। आगे देखते हैं डी वाला क्या है हमारा, टेन एक्स दे रखा है एफ एक्स। अब इसका डेरिवेटिव करेंगे तो एफ डैश एक्स किसके इक्वल आ गया, टेन एक्स का क्या होता है सीकेंट स्क्वायर एक्स। अब ये सीकेंट स्क्वायर एक्स है मतलब पॉजिटिव आएगा, क्योंकि स्क्वायर दे रखा है, कोई भी नेगेटिव भी वैल्यू होगी तब भी ये पॉजिटिव आएगा, तो मतलब एफ डैश एक्स क्या हो गया हमारा ग्रेटर देन जीरो हो गया। सो It's increasing function, increasing function. तो ये हमारा इंक्रीजिंग हो गया, ये इंक्रीजिंग हो गया, ये दोनों हमारे क्या हो गए, डिक्रीजिंग फंक्शन हो गए। बात क्लियर हो गई, कोई दिक्कत की बात नहीं है, समझ में आ गया। कोई भी डाउट लगे आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ पे डिक्रीजिंग की जगह इंक्रीजिंग भी पूछ सकता था, आंसर ये हो जाएंगे। फिर अभी डिक्रीजिंग पूछा है तो ए और बी आंसर हो गए इसके। समझ में आ गया ना क्वेश्चन? थोड़ा सा घुमा सकता है, ऐसे नहीं सोचना सर हमें तो डिक्रीजिंग पढ़ा था, आपने इंक्रीजिंग कैसे पूछ लिया एग्जाम में, तो कुछ भी आ सकता है, कंसेप्ट क्लियर रखने हैं आपको। और कोई भी दिक्कत लगेगी मैं आपका सपोर्ट जरूर करूंगा, ठीक है। Thank you students for watching your channel Nexa Classes.